शुशीर जी आपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं अपने नाड़ी वेदे कायकत संस्थान के अंदर अब आप हमें बताएं कि आप अपने पिताजी की किस बिमारी के लेकर आप हमारी यहां पर आए थे और उससे पहले क्या-क्या दिकतें आप फिल कर रहे थे कि पिताजी चल नहीं पा रहे थे जो भी समझ से आपको थी आपको हमें थोड़ा सा अच्छे से बताएं और अब जब आपको नाड़ी करम का हमने स्वेधन कर दिया है तो आदे गंते के बाद आपको कितना लाव मिला है उसके बारे में थोड़ा यह हमारे द्रश्कों को जो हमारे नाड़ी गयते काईकल उस अंस्थान से चुड़े हुए है या जो हम पर भरोसा करते हैं तो उनको हम दिखा सकें कि इतने किये करम किये पश्चा आपको कितना लाव प्राप्त हो है आप अपने मूँ से करके एक पैर तो जाता था लेकिन दूसरा ज़्यदा पैर उठता नहींता और चलने में प्रेशा नहीं ज़रा थी तो अब यह उप्चार देने के बाद पैर लंबा भी उठ रहा है और कदम भी थोड़े से लंबे-लंबे और आने से पहले इसके उप्चार लेने से पहले आपके पिताजी को आप किस तरीके से पगड़कर लेकर के आये और कैसे डंडी का सहरा लेते हुए धीरे-धीरे कदम रखते हुए चल रहे ते लड़े पड़ा दरश्कों को बताईए और उसमें आपको कितना रिलीफ मिला है वो तो वीडियो भी बता देगी आप अपने म अगर देगा जाए तो लगवड़ लगवड़ पचास परसेंट आराम इसमें हो गया है अभी बिना सारे के चल पा रहे हैं और थोड़ा सा कभी-कभी लटखडा रहे हैं लेकिन आशा है कि जल्दी हो जाएगा कि आप हमारे संस्थान में आए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और भाशा है आप इसी प्रकाल से अपने पिताजी के लिए दस मिनट एक हंटे का समय निकाले तो हम इंको और भी स्वास्ते के लिए बिधत अलग-अलग सुई धाई दे सकते हैं यह